Assalamualaikum my youtube family and welcome back to my channel कैसे हम सब लोग मीद करते हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे अच्छे टाइटल और थामनेल देखकर आपको अंदाज़ों हो गया होगा कि आज आज आप क्या ट्राइ करने वाले हैं अजी बिलकुल यह मैंने लोग क्रियेट किया तो मिझे लगा कि यह बुर्के के साथ बिलकुल फिट जाएगा तो आज हम करने वाले हैं रिव्यू एक्सक्यू एम की बीबी क्रीम जो कि यह लोग डावा करते हैं कि यह फॉलेस ब्राइटनेस आपकी स्किन को देगी आउटर पैकेजिंग इसकी कुछ लुक लाइक इस तरह की है यह आप देख सकते हैं कार्डबोर्ट सिंपल जैसे कि पाकिस्तानी प्रोड़क्ट होता है वैसे यह एक चाइना का प्रोड़क्ट है अचाई यह दावा करते हैं कि फुल हाइडरेशन देती है 25 साल से 80 साल की खवातीन मर्दा जराद इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं मल्टी फंक्शनल है यह अचाई सिक्सिन बेन क्रीम है इसके इलावा इसकी सारी डिस्क्रिप्शन, हाउ टू यूज यानि कि सब कुछ इस पे मैंशन है कि इवन टून करती है सकिन को, रेडनेस वागरा नहीं करती इसके इलावा जो है इसमें SPF 15 भी मौझूद है जो कि हमें सूरज की शुआउं से बच चाता है लेगिन मेरे हैल में इन लोगों ने SPF 15 से ज्यादा ही इसमें डाल दिया है क्योंकि यह ज्यादा तर मुझे बी-बी क्रीम से ज्यादा संस्क्रीम लग रही थी इनर पैकेजिंग और पैकेजिंग और यह इसकी अंदर साइड या नहीं कि बहुत ही ज्यादा अंदर जाकर यह कुछ इस तरह की लुक लाइक है अच्छे इसका टेक्स्टर जो है ना बहुत ज्यादा जो है ना क्रीमी है अजीव किसम का है तो मैंने सोचा कि इसको ट्राइ किया जाए तो कुछ भी ट्राइ करने से पहले सबसे पहले मैं अपनी स्किन को मॉस्टराइज करती हूँ तो सबसे पहले मैंने पॉंस के लाइट वीट मॉस्टराइजर से अपने सकिन को जो है ना बहुत ही अच्छे से मॉस्टराइज कर लिया और उसके बाद ये क्रीम इसके उपर टॉपर लगा हुआ है अपने सकिन पे लगाई और फिर स्पॉंज की हेल्प से इसको लगाया एक्च ब्लैंड ये बहुत अच्छे तरीके से हूरी थी फुरी तरीके से ज्जब हुरी थी मॉस्टराइजर इसमें मॉजूद है भिया None ऐअझा फिर्ण को लेकिन आप इसके साथ जो एवन एक बहुत जो सफिद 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 सरचेरा हो जाता है जो के बहूत जादा पिक्मिटिशन वगारा मुझे कोई इतनी खास नहीं लगी जैसे कि ये देखे में हाथ पे लगा के दिखा रही हूं आपको तो ये बहुत ज़्यादा जो है ना वाइटनिंग एफेक्ट्स देती है पाकिस्टानी या वीटिश इसकिन टोन एशियन इसकिन टोन के इसाब से आपको ओवर दिखाएगी दिन के टाइम पे रात के टाइम पे आप इसका फिर भी घुजारा कर सकते हो अगर थोड़ा सा आपने ब्लाश वागरा लगा लिया तो सकता है लेकिन दिन के टाइम पे या आपको जो है ना बहुत ओवर ओवर लुपतेगी कि यार देको चेहरे लगते लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होगा बहुत जादा वाइट लुक जो है ना यह आपको देगी और यह चीज मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं हाई आपने लैंस वगरा लगा लिये या थोड़ा सा चेहरे का मेक अप कर लिया तो ओकी हो जाएगी अधर वाइस जो है ना मुझे यह इसकी चीज जो है यह समझ नहीं आई तो उसके बाद जो है मैंने जो है एक लिप क्लॉस ले ले लिया अपने होंटों पे लगा लिया ताकि जो मैंने फाउंडेशन या सौरी बीबी क्रीम लगाई है एक्सक्यू एम की तो उसको जो है ना थोड़ा सा सही तरीके से लुक का जाए क्योंकि अगर मैं इस पे सिर्फ और सिर्फ लिप मॉस्टराइजर या लिप माम लगा लेती तो अच्छा नहीं होता पिर मैंने थोड़ा सा काजल भी पहन लिया उसके बाद क्रिस्ट्रीन का जो है ना मुझ मसकारा लगा लिया बहुत ही अच् करो इस अ बीबी क्रीम जो है ना मुझे ये सही नहीं लगी इसके साथ जो है ना फिर आपको फुल लुक क्रियेट करना पड़ेगा जैसे के मैंने किया है तो उसके लिए मेक अप करके बाहर जाना बुर्के में रहना I don't think so कि ये बिलकुल सही होगा क्योंकि बुर्के में जब हम होते हैं तो हमें बिलकुल जो है ना इतना comfortable होना चाहिए और इस तरह से हम make-up करके बाहर तो नहीं जा सकते में तो कम से कम नहीं जा सकती खवातीन जाती होंगी लेकिन में नहीं जा सकती तो ये final look था मेरा और इसके पाद जब मैंने बुर्का पहना और सकाफ लिया तो ये वाला look काया मेरा तो मेरे हिसाब से XQM की ये BB क्रीम ओके है एवरिज है मेरी तरफ से 10 मेंसेज को मैं 6 numbers दूँगी इससे ज्यादा नहीं जिनकी बहुत ज्यादा whitish skin tone है वो इसको जरूर इस्तमाल करें बाकी जो whitish skin tone वाले हैं sorry for a critic वो उनके लिए मैं recommend नहीं करूं तो यही था आज की वीडियो में उमीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और अगर ऐसा है तो like share और subscribe करना नहीं बूलिएगा मुझे अपनी दौाओं में याद रखिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक की लिए लाँ आफिस